नमस्कार सभी विद्यार्थियों और शिक्षक साथियों का SLB Hindi tricky YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह हिंदी अनिवार्य में शामिल ज्ञापन शीर्षक के बारे में। तो वीडियो शुरू करूँ इससे पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि हिंदी के लिए समर्पित अपने इस यूट्यूब चैनल को अधिक से अधिक विस्तार दें और जो भी वीडियो आप तक पहुंच रहा है उसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो जो साथी, जो विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का शीर्षक। और आज का अपना शीर्षक है वो है ज्ञापन। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ज्ञापन क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ज्ञापन क्या है। तो ज्ञापन क्या है, यहाँ पे एक परिभाषा आप देख रहे हैं, ज्ञापन क्या है। तो ज्ञापन का अर्थ होता है किसी को कोई बात बताना, ज्ञात कराना, सूचित कराना या जानकारी देना। ज्ञापन दरअसल पत्र व्यवहार का ही एक रूप है। सरकारी पत्र के रूप में इसका इस्तेमाल मंत्रालय के विभिन्न विभागों के बीच किया जाता है। विभिन्न मंत्रालयों और उसके विभागों के बीच इस्तेमाल के दौरान इसे कार्यालयी ज्ञापन भी कहा जाता है। तो ज्ञापन कहें, कार्यालयी ज्ञापन कहें, मतलब यह है कि जब किसी कार्यालय के द्वारा किसी को कोई बात बताई जाती है, ज्ञात कराया जाता है, सूचित किया जाता है, जानकारी दी जाती है, तो इसको अपन क्या कहते हैं, ज्ञापन। इसकी डेफिनेशन कुछ क्लियर हम इस तरीके से और पढ़ सकते हैं कि यह हमेशा उच्च अधिकारियों द्वारा दिया जाता है और उच्च अधिकारियों के द्वारा अपने अधीनस्थ कर्मचारियों को या अधिकारियों को किसी विशेष बात की सूचना देने के लिए भी ऐसा पत्र लिखा जाता है। इसके अलावा ज्ञापन मंत्रियों और अधिकारियों को भी दिया जाता है, जिसमें भविष्य में और अच्छे ढंग से कार्य करने के लिए इनसे सहायता की अपेक्षा की जाती है। ज्ञापन दो देशों के बीच में भी होता है, इसका अंग्रेजी शब्द मेमोरेंडम भी है। तो जब दो देशों के बीच या दो संस्थाओं के बीच कोई समझौता होता है तो भी इसे समझौता ज्ञापन कहा जाता है। अब ज्ञापन का क्या प्रारूप हो, ज्ञापन कैसे लिखा जाता है, तो इसका हम इस पेज में देख सकते हैं कि ज्ञापन कुछ इस तरीके से होना चाहिए जो नीचे बताया गया है। सबसे ऊपर होता है फाइल की संख्या, मतलब जैसे ज्ञापन लिख रहे हैं तो यहाँ फाइल की संख्या, भारत या राज्य सरकार का नाम जैसे राजस्थान सरकार या भारत की सरकार, फिर कौन से मंत्रालय का है, मंत्रालय का नाम, फिर विभाग कौन सा है तो फिर नीचे विभाग का नाम, फिर स्थान का नाम और तारीख का नाम बाईं ओर होता है। जैसे यहाँ पर स्थान का नाम, इन सबसे नीचे ये बातें लिखी, इनसे नीचे बाईं ओर स्थान और तारीख का नाम, बीच में यहाँ पे जैसे अपन कहते हैं कि कार्यालय का नाम, यानी कौन से कार्यालय से वह ज्ञापन लिखा जा रहा है। फिर बीच में विषय का संक्षेप उल्लेख भी होता है कि किस विषय के बारे में वो ज्ञापन लिखा जा रहा है। फिर मुख्य विषय वस्तु का विवरण होता है। पहले पैराग्राफ के अलावा भी अगर कोई अन्य पैराग्राफ है तो पहले पैराग्राफ को छोड़कर अन्य पैराग्राफ की संख्या लिखी जाती है। यानी पहला पैराग्राफ जैसे ये लिखा है और बात कोई दूसरी और है तो फिर एक, दो, तीन ऐसे लिखा जाता है। उसके नीचे जारी करने वाले अधिकारी का हस्ताक्षर और उसका पद नाम भी लिखा जाता है। और बात करें सबसे नीचे बाईं ओर ज्ञापन पाने वाले अधिकारी विभाग का नाम लिखा जाता है। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे ज्ञापन अन्य पुरुष शैली में ही लिखा जाता है, ये ध्यान दें। और ज्ञापन किसी को संबोधित करके नहीं लिखा जाता, जैसे महोदय, प्रिय, इस शब्दों का प्रयोग, इस प्रकार के संबोधनों का, इस प्रकार के अभिवादनों का ज्ञापन में कोई स्थान नहीं होता। तो अन्य पुरुष शैली और संबोधन नहीं होता। कुछ कुछ ये अधिसूचना की तरह है। और महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी बन सकता है आपकी बोर्ड परीक्षा में कि ज्ञापन और अधिसूचना में क्या अंतर है। अब आप प्रारूप देख रहे हैं तो इस आगे की फोटोज में आप देखिए प्रारूप। मैंने आपको कहा ना कि सबसे पहले ज्ञापन की संख्या होती है, ऊपर ही ऊपर दी हुई है। फिर कौन सी सरकार से है तो भारत सरकार से है। फिर भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय, गृह मंत्रालय, और गृह मंत्रालय में कौन सा विभाग, राजभाषा विभाग। और यहाँ पे आप दाईं ओर देख रहे हैं कि लोक भवन नई दिल्ली स्थान, और फिर ये कब लिखा जा रहा है, तारीख। फिर बीच में लिखा जाता है कार्यालय ज्ञापन, और फिर विषय है कि किस विषय के बारे में लिख रहे हैं, तो मानदेय के आधार पर अनुवाद कार्य करवाना। अब देखिए यहाँ पर जो मुख्य मैसेज है, मैंने आपको पहले बताया कि यदि विषय एक ही है तो उसको पहले लिख दिया जाता है, और उसके साथ में कुछ और बातें यदि लिखनी है तो वो क्रमांक लगा के एक, दो और तीन क्रमांक लगा के ऐसे अपन उसको लिख सकते हैं। यदि ज़्यादा हो तो आप चार भी लिख सकते हैं, पाँच भी लिख सकते हैं, इस प्रकार। तो ये एक प्रकार से इसका प्रारूप है। फिर दाईं ओर कौन लिख रहा है, जैसे ए रामचंद्रन उप सचिव भारत सरकार लिख रहे हैं, तो इनका नाम और पद नाम हो गया, और किसको लिखा जा रहा है ये लिखा जाता है बाईं ओर। जैसे ए, सेवा में किसको लिखा जा रहा है, भारत सरकार के सभी मंत्रालय विभाग, भारत सरकार के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का कार्यालय, संघ लोक सेवा आयोग, गृह मंत्रालय राजभाषा विभाग और राजभाषा विभाग के सभी डेस्क और अनुभाग, इनको लिखा जा रहा है। ध्यान दीजिए यहाँ पर यदि किसी एक संस्था के लिए लिखा जा रहा है तो यहाँ पे नाम हो जाएगा, जबकि ये इतने लोगों के साथ इतने लोगों को ज्ञापन भेजा जा रहा है तो यह दाईं ओर तो लिखा जाएगा जो लिख रहा है वह, और जो लिखा जा रहा है वह लिखा जाएगा बाईं ओर। तो एक बार ये जो आपके सामने जो ये प्रारूप है इसको आप ज़रूर देखें कि संख्या कहाँ लिखी जाएगी, संख्या लिखी है, फिर सरकार का नाम है, मंत्रालय का नाम है, विभाग का नाम है, स्थान है, दिनांक है, फिर बीच में कार्यालय ज्ञापन है, फिर विषय आया है, फिर मुख्य विषय क्या है उसका वर्णन हुआ है और इसकी अतिरिक्त बातें हैं उनको क्रम संख्या लगाकर लिखा जाता है। लिखने वाले का नाम और पद नाम दाईं ओर आता है, जबकि किसको लिखा जाता है उसका विवरण है वो नीचे बाईं ओर आता है, जो हमने ऊपर पढ़ा था। मैं पुनः आपको वह जगह बता देता हूँ जहाँ पर हमने पढ़ा था कि ये बातें कहाँ आएगी। तो ये देखिए, सबसे नीचे बाईं ओर ज्ञापन पाने वाले अधिकारी और विभाग का नाम बाईं ओर, तो हमने लिख दिया था, और नीचे दाईं ओर है वो अधिकारी जो जारी करने वाला है उसका हस्ताक्षर और नाम ये दाईं ओर लिखा जाता है, और ये बाईं ओर लिखा जाता है जिसको लिखा जाता है। और ये हमने कहा ना विषय वस्तु का विवरण होता है। पहले पैराग्राफ के अलावा अगर अन्य कोई पैराग्राफ लिखा गया है तो पहले पैराग्राफ को छोड़कर अन्यों में क्रम संख्या लिखी जाती है, ठीक है ना, और विषय का संक्षिप्त उल्लेख भी किया जाता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद ज्ञापन से संबंधित आपकी जानकारी या कोई डाउट्स है तो वो क्लियर हो गया होगा। मिलेंगे किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।